आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chivda namkeen. आप इसे क्या बोलते हैं, chivda बोलते हैं या चूरा बोलते हैं, flattened rice भी इसको बोला जाता है। ऑयल फ्री नमकीन यहाँ पे मैं लेके आई हूँ। हमने चिवड़े को बनाने के लिए इसमें बिल्कुल भी तेल का यूज़ नहीं किया है। chivda बिल्कुल वैसे ही बन के तैयार हुआ है। हमने इसमें कोई भी घी तेल का यूज़ नहीं किया है। टेक्सचर आप देख सकते हैं नमकीन का बहुत ही बढ़िया और बहुत ही हेल्दी है। क्रंची नमकीन बनके तैयार हुई है। आप इसे कई हफ्तों तक स्टोर करके रख सकते हैं। ऐसी नमकीन यहाँ पे हमने बनाने की कोशिश करी है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कोई भी जो है पार्ट मिस हो जाएगा तो आपको समझ नहीं आएगा। तो चलिए फिर वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पे मैंने लिया हुआ है दो कप chivda लिया हुआ है मैंने यहाँ पे। और सबसे ख़ास बात, chivda जो है ना यहाँ पे मैंने एकदम पतला वाला लिया हुआ है। आप देख सकते हैं एकदम पतला वाला chivda यहाँ पे हमें लेना है। तो अब क्या करना है, chivda तो हमने यहाँ पतला वाला ले लिया है और चिवड़े को मैंने अच्छे से साफ़ भी कर लिया था। जाली में इसको डाल के इसका एक्स्ट्रा जो चूरा था ना वो मैंने हटा दिया सारा झा छन्नी में छान के। अब करना क्या है, यहाँ पे देखिए कढ़ाई में चिवड़े को डाल देंगे और इसको ना लगातार चलाते हुए हमें भुनना है। तो मैं इसको लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में इसको भुनूंगी ताकि इसका एक तो कलर भी चेंज ना हो और chivda हमारा अच्छे से क्रंची हो जाए बहुत ज़्यादा। तो बस यहाँ पे इसको देखिए इस तरीके से लगातार चलाते हुए आपको भुनना है। छोड़ देंगे तो ये नीचे से जल जाएगा, तो इसीलिए आपको यहाँ पे लगातार चलाते हुए भुनना है। कुछ ही मिनटों में ये अच्छे से भुन के तैयार हो जाएगा और चिवड़े का हल्का सा कलर चेंज होएगा, पूरा नहीं चेंज होएगा, हल्का सा कलर चेंज होएगा। ये देखिए हमारा chivda जो है ना वो अच्छे से भुन के तैयार हो गया है, क्रंची हो गया है। देखने से ही पता चल रहा होगा आपको कि chivda यहाँ पे हमारा भुन के तैयार है। मैं आपको अभी दिखा देती हूँ कि कैसे पता लगे हमारा chivda जो है वो अच्छे से क्रंची हो चुका है। तो एक पीस मैं आपको दिखाती हूँ अभी। ये देखिए अभी दिखा देती हूँ मैं आपको अच्छे से। ये देखिए अगर आप इस तरीके से एक chivda तोड़ते हैं ना तो ये अच्छे से टूट जाएगा, एकदम मैश हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा chivda जो है ना अच्छे से क्रंची हो चुका है। थोड़ी देर चाहें तो आप कढ़ाई में इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ये और भी ज़्यादा क्रंची हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दिया था कढ़ाई में। पाँच मिनट के बाद दोबारा इसको मिक्स करके और इसको मैं निकाल लेती हूँ एक परात में। तो यहाँ मैं इसको परात में अब निकाल लेती हूँ। परात में देखिए मैंने निकाल लिया है और इसको अब रखती हूँ साइड में। चलिए अब इसका जो है जो ऊपर का मसाला है वो तैयार करते हैं। एक छोटा चम्मच तेल का डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें एक चम्मच डालेंगे हम सरसों, एक चम्मच सौंफ डालेंगे और एक ही चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे साबुत धनिया और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए यहाँ पे इसको भून लेते हैं, कलर चेंज हो जाएगा इसका भुनते भुनते। तो बस यहाँ पे कलर चेंज होने का वेट करना है और देखिए कलर चेंज हो गया है। अब यहाँ पे आधा कप मैं डाल दे रही हूँ कच्ची मूंगफली और इसको भी अब लो फ्लेम पे हमें भुनना है लगातार चलाते हुए। मूंगफली को ध्यान रखिए, अच्छे से भुनना ज़रूरी है। अगर मूंगफली अच्छे से नहीं भुनेगी तो वो दांतों में चिपकेगी। मूंगफली भुन गई, दो हरी मिर्च मैंने डाला है यहाँ पे इसको। अगर आप चाहें तो हरी मिर्च अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मिर्ची को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया इसी में ही। अब इसके साथ अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे सूखा हुआ नारियल। तो यहाँ पे मैंने सूखे हुए नारियल को ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में कट किया हुआ है और वो भी डाल के इसमें मिक्स करके थोड़ा सा इसको भी भुनेंगे ताकि नारियल में भी जो है वो क्रंच आ जाए। तो बस यहाँ पे इसको अब अच्छे से मैंने देखिए मिक्स कर लिया है। अब इसके साथ मैं डालने वाली हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स। आप चाहें तो इसमें अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने काजू, किशमिश और बादाम लिया है जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है और अब वो डाल देते हैं इसके अंदर। तो बस इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लेक्स डाल सकते हैं, भुन के इसी टाइम ही आप कॉर्नफ्लेक्स डाल सकते हैं, भुना हुआ चना डाल सकते हैं, इसमें करी लीव्स डाल देंगे। मेरे पास सूखी हुई करी लीव्स है, आप फ्रेश भी डाल सकते हैं। बस इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि करी लीव्स भी क्रंची हो जाए। करी लीव्स नमकीन में बहुत ही बढ़िया लगती है और अक्सर नमकीन में डाली जाती है करी लीव्स। इसका फ्लेवर नमकीन में बहुत अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। अब आती है यहाँ पे सीजनिंग डालने की बारी। तो चलिए सीजनिंग को भी डाल लेते हैं। अब यहाँ पे बहुत जल्दी नमकीन बनके तैयार होगी ये। तो अब यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच में हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और इसी के साथ डालेंगे काला नमक आधा चम्मच, एक चम्मच डाल देंगे सफ़ेद नमक, एक ही चम्मच डालेंगे हम यहाँ पे शुगर यानी पाउडर शुगर डाल देंगे। और इसी के साथ डाल दूँगी वन फोर टी स्पून यहाँ पे सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे अमचूर का यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। तो जो जो मैंने आपको मसाले बताए हैं अगर आप वो डालेंगे तो आपकी जो नमकीन है बहुत ही बढ़िया बनेगी, बहुत ही चटाकेदार बनेगी। तो बस अच्छे से मसाले इसमें भुन गए हैं और हमारा जो मिक्सचर है वो तैयार है। अब यहाँ पे chivda जो मैंने परात में निकाला था ना, उसमें हम ये सारा जो नमकीन वाला जो ये हमने मिक्सचर बनाया है ना वो इसमें डाल देंगे। और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी यहाँ पे हमने तेल का जो है बिल्कुल कम यूज़ किया है। सिर्फ हमने इसको भूनने के लिए जो काजू बादाम किशमिश मूंगफली है उसको भूनने के लिए यूज़ किया है। बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे अभी ये गर्म है ना तो मैं इसको अभी स्पैचुला से कर रही हूँ। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद यहाँ पे मैंने इसको हाथ से मिक्स करना शुरू कर दिया है ताकि मसाले जो है ना वो आपस में सारे चिवड़े पे अच्छे से मिल जाएं। और देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका कलर जो है ना वो चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत बढ़िया आ चुका है और हमारी chivda namkeen बनके तैयार है। तो आप भी इसे घर पे आज ही ट्राई करें और अपने कमेंट मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चिल then बाय।